जी हाँ दोस्तों, prerna portal पर students को डिलीट करने, एडिट करने से संबंधित ऑप्शंस ओपन हो गए हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको यूपी प्रेरणा पर जाकर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको डिलीट का ऑप्शन, एडिट का ऑप्शंस और अन्य ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। चलिए वीडियो में समझते हैं आप किस तरीके से बच्चे की क्लास को एडिट कर सकते हैं या बच्चे को डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको यूपी प्रेरणा की वेबसाइट पर जाना होगा। वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से आपकी प्रोफाइल खुलकर दिखाई देने लगती है। इसको हम नीचे की तरफ करते हैं, आपके स्कूल में कितने बच्चे हैं ये सब दिखाई देने लगता है तथा आपको जिस बच्चे को डिलीट करना है, उसकी क्लास को एडिट करना है या अन्य ऑपरेशन करने हैं, उस बच्चे के सामने आपको राइट तरफ स्क्रॉल करना होगा। जी हाँ, आप राइट तरफ जाएंगे उस बच्चे के नाम के आगे की तरफ। आप सबसे पहले उस बच्चे को सेलेक्ट कीजिए और उस बच्चे के सामने राइट पर आपको स्क्रॉल करते हुए जाना है। तब आपको वे सभी ऑप्शंस दिखाई देंगे कि आप किस किस बच्चे को डिलीट कर सकते हैं या किस किस बच्चे को एडिट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरीके के ऑप्शंस आपको दिखाई देते हैं। जी हाँ, आपको इस तरीके से बच्चा दिखाई देगा जिसमें verify, delete, edit, S R number change कर सकते हैं। जी हाँ, और इसमें आप बच्चे को दिव्यांग दिखा सकते हैं। अगर आपको एडिट करना है, आपको क्लास एडिट करनी है तो आप इस तरीके से क्लास एडिट कर सकते हैं। हम इसे फोर्थ में करते हैं। फोर्थ में करने के बाद इसे सुरक्षित करते हैं और आपको कुछ इस तरीके का एक मैसेज दिखाई देगा जिसमें आप इन सभी को एडिट कर सकते हैं। जी हाँ, अब इस बच्चे की क्लास एडिट हो चुकी है और इसे एडिट करने के बाद हम देखते हैं कि बच्चे को डिलीट कैसे करते हैं। आप देख सकते हैं कि बच्चे की क्लास एडिट हो चुकी है। इसी तरीके से हम पुनः बच्चे को सिलेक्ट करते हैं और उस बच्चे को डिलीट करते हैं। डिलीट में क्या-क्या ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे, क्या-क्या रीजंस आपको देने होंगे, वो सभी हम वन टू वन डिस्कस करते हैं। जी हाँ, अब चलिए हम देखते हैं कि बच्चे को डिलीट करने के लिए क्या-क्या ऑप्शंस हम देख सकते हैं। मान लीजिए आपका कोई बच्चा है, उसको आपको डिलीट करना है। डिलीट के ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। जी हाँ, ओपन होने के बाद इसमें आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस होंगे। आपको उसमें कमेंट भी करना होगा कि आप डिलीट क्यों कर रहे हैं। जी हाँ, देखिए आपके पास ये सभी ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। इनमें से आप जो भी वैलिड ऑप्शन होगा उसको भरेंगे। ऑप्शंस भरने के बाद आपको कमेंट्स भी करना होगा कि उसका मुख्यतः क्या रीज़न है, क्या समस्याएं हैं, उसको भरने के बाद आपको student delete के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जी हाँ, जैसे ही हम स्टूडेंट ऑप्शन इनको सेलेक्ट करने के बाद student delete को सेलेक्ट करते हैं, हमारा बच्चा डिलीट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं ये प्रोसेस किस तरीके से होती है। अब हम कमेंट करेंगे, जो भी आपको उचित लगता है कि गांव से चला गया है या कुछ जो भी अन्य समस्याएं आप डालना चाहें वो इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद हम student delete के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ओके। इसके बाद हमारे पास एक नोटिफिकेशन आ जाता है, बच्चा डिलीट हो चुका है। इस प्रकार आपका बच्चा आपके डेटाबेस से डिलीट हो जाएगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। इस तरीके से आप अपना बच्चे को डिलीट कर सकते हैं। Thank you.